तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा ढूंडता है तो किसका सहारा श्रीक गुरुदयाल मलिक आजना युवानों ने गमी जाई तेवा संत शिक्षक अथा तेवा और शो पहला अमर यात्राय संचरया पचास वर्ष पहला तेमनु जीवन आलेखन करतू पुस्तक मुकूल कलार्थी अने निरंजना कलार्थी ए समाजने आप्युचे के जेनी प्रस्तावना काका साहेब कालेल करे लखी छे पुस्तक अने प्रस्तावना वच्चे हाला जी तारा हाथ वखानू के पती तारा पगला वधावू जेवी मिठी स्परधा छे एक भारेखम मुद्दों बन्ने मां छेड़ायो छे अने ते छे अध्यात्म और चमतकार्णों आपने चमतकारों थी आकर्ष्वा ठेवायला छिये और अध्यात्म तो आपना मांटे बहु अकरो विशयी छे पणा बन्ने छेटे-छेटे रहला मुद्दाओने आपना गले उत्री जाई ते भी वात आजे अहीं करवी छे एक दिउसे एक फकीर घर पासेना रस्ता पर थी गीत गातों पसार थयो ते गीतन अर्थातों साधकोनी सिध्यों एक नुत्यकारना नखरावों जेवी छे तेथी ते पोतानों बाहियरूप देखाड़े छे एवा नखरावों और शाचा नुत्यमां जमीन आस्मालनों फेर छे बस आवात सामणीने मलिक जीये कदी पन सिध्धी मेलवानी इच्छा न राखी औने सिध्धियों अध्यात्म जगत्मां काई विशेस अगत्य धरावती न थी तेवू तेवो एक समझीने स्विकारी लिदू पांसे थी गूड शक्तियों मेलवानों एक मंत्र मागेलों पड़ ए मंत्र माते नी साध्ना पूरी करें थोड़ा जमत्कारो थवाला गया एमाथी अहंकार जाग्यों एले अकलाईने एमने ए शक्तियों मंत्रना स्वामी ने पांची सोंपिली गे। ज्यां अध्यात्मना ग्षित्रेनी वात आभी त्यां गूड अनुभवनों उल्लेखाववान अच्छे। और गूड अनुभवनी पांचल पांचल चमतकारो पणवाना। आखी दुनिया मां सामान्यमानस एक एवु प्राणी छे केने अध्यात्म करता चमतकारो माज वधार एरा सोई छे। कारण आगर जता आवा चमतकार मार्फतेज पोड़ी दुनियाने अध्यात्मनों परिचै थाई छे। गमेते धर्मना महान ग्रंथो लियो लेखकोए कोतानी अभीरूची प्रमाणे जाद जात्ना चमतकारो नोंदी लेवानू उप्चावी काडवानू पसंद करिवु छे। अद्भूत रस्वगर सामन्य मानस ने भक्तिनी जागरूती ठती न थी। पर साची वात ये छे के अध्यात्मना क्षेत्रे आ चमतकारो ने कारणे मानसे जितलू वेठिव छे तितलू नास्तिक दाने कारणे पर वेठिव न थी। अध्यात्मना उपासको एक कठोर थी न कहिएू छे के चमतकार अन अध्यात्मनों संभध्य छे अने नथी पाण। अध्यात्मनी पांचल पांचल कोईकों चमतकारो आवे छे अत्वा थाई छे ना न थी। पण अध्यात्मना दरेक अनुबहु पासे थी, चमत्कारों ने आक्षापन राखी शकाईत्यम नथी। केटलाक लोकों मां गूट शक्तियों अनाय से खिले, तो ते वो चमत्कार करी बतावेज। केटलाक अनुबहु लोकों अध्यात्मने टोंचे पूच्या पछी चमत्कार्थी अलिप्तुजरया चे। एक अध्यात्मपुरुष एकाद ख्षत्रमा थोड़ी प्रगती थतावेज। भगवाननी प्रात्न शरू खरी देचे। हे प्रबु मारे हाथे कोई चमत्कार न थाओ। चमत्कार्थी मनेशू मलवानू। नाहकनो विक्षेप पाड़नारो अहंकार वद्वानों परिणामे दम्ध वोर्वानू। हे बगवान मारे हाथे जाने अजाने एक पन चमत्कार न थाओ। बगवान वुद्धे पन पोताना सिश्षो ने भार पूर्व कईू हतु। कि जाओ। दर्मनों प्रचार करो। पन चमत्कार मार्फते प्रभाव पाड़वनों प्रयक्त न करशो। तमारा उपदेश्नियने चारीत्रेनी जियास थाय तेज खरी। तेकला थी संतोश्मान जो। एक खृस्ती संत विशेवाईकाज है। यह भगवान पासे माधिर दू हूं कि यह भगवान मारे हाथे चमत्कारो ठवाना होए। तो प्रभू एटलू करजे कि मने नी खवर न पड़े। केवाई हूं कि भगवाने खास गोठी हूं कि यह संत रस्ता परती पसार ठता जाए। अनि यह चाया आगर नहीं पर पांचर परती जाए। अनि पांचर परती छाया माथी पसार ठता लोको रोग मुक्त ठता जाए। लोको ए संतनी प्रार्थना अनि सिद्धी विशे जानता हाता। ते चुप चाप अनि पांचर जाए ने यह चाया माथी पसार ठता। पर थेला लाभने विशे ए संत आगर उल्लेक सरको करता नहीं। बोड़ा भक्तो ना कृस्ती साहित्यमा लोको ए पाड़े लूं ए संतनु नाम नों दायूं। दे सेंट अब दे होली शेडव। काका साहिब अललकर का है छे ते यथार्क छे। मनुष्य मानस ने शक्तियों विशे आपने बहु ओछूं जानिया छी है। इतले आवा दाखलाओ उपर अभिश्वास पन कराई नहीं। अनिये द्याखलाओ उपर थी अध्यात्मिक्तानू आरोपणपण खरी शकाहिने। आपनने मडेली विवेत बुद्धी अहीं खपमालेवानी रहे छे। तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा रूंडता है तो किसका सहारा